जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको पाँच पॉइंट समझाऊँगा और इसी के रिगार्डिंग कुछ लेटर भी दिखाऊँगा, कुछ नोटिफिकेशन भी दिखाऊँगा, वो भी आप साइड में चेक कर सकते हैं। अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं, मेरा वीडियो देख रहे हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलते हैं दोस्तों पहली इंफॉर्मेशन की तरफ। भारतीय टोल सेना वायु सेना नियम 1901 के अनुसार सभी सेवा कर्मियों को टोल शुल्क माफ है। जी हां दोस्तों, जो जवान है, जो सेवा में है, जो जॉब कर रहे हैं, सर्विंग एम्प्लॉय हैं, उनको टोल टैक्स माफ है। काफी पेंशनर पूछते रहते हैं क्या हमें भी टोल टैक्स माफ है? नहीं दोस्तों, जो पेंशनर है, भूतपूर्व सैनिक है, उनका टोल टैक्स माफ नहीं है, उनको पे करना पड़ेगा अगर वो टोल नाके से गुजरते हैं। लेकिन जो सर्विंग एम्प्लॉय है, जवान है, उनके लिए माफ है। तो दोस्तों यहाँ पे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे है, यहाँ पे मनमानी तरीके से जवानों से टोल टैक्स वसूला जा रहा है। तो जो आप ये लेटर देख रहे हैं साइड में, इसके अनुसार कोई भी एक्सप्रेसवे हो, अगर वहाँ पर आपसे टोल वसूला जाता है तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। टोल टैक्स सिर्फ जो जवान है, सर्विंग एम्प्लॉय है, उनका ही माफ है। पेंशनर के लिए टोल टैक्स माफ नहीं है। चलते हैं दूसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। सभी पेंशनर्स अपना arrear चेक करें जिन्हें एसीपी एमएसीपी मिली हुई है और वो 2006 के बाद आए। एमएसीपी का arrear सर्विस का भी मिलेगा और रिटायरमेंट के बाद का भी मिलेगा। दोस्तों अगर आप 2006 के बाद आए, अगर आपको एमएसीपी मिली है, चाहे वो 2007 में मिली हो, 8 में मिली हो, कभी भी मिली हो 2006 के बाद, तो एक बार अपना arrear जरूर चेक कर लें। जो आपको एमएसीपी का arrear मिला है, क्या वो सिर्फ आपको रिटायरमेंट के बाद का ही मिला है या फिर सर्विस पीरियड का भी मिला है? अगर सिर्फ रिटायरमेंट के बाद का मिला है तो दोस्तों इसी के साथ साथ आपको सर्विस पीरियड का भी arrear मिलेगा एमएसीपी का, यानी जिसमें आपको एमएसीपी मिली जिस रैंक में और उससे पहले का जो आपका रैंक था उसके डिफरेंस का arrear. दोस्तों मैं आपको एक एग्जांपल समझा रहा हूं। जैसे कोई नायक है 16 साल से ऊपर, 2008 में वो रिटायर हो गया, तो दोस्तों उसको जो pension मिलेगी एमएसीपी की वो मिलेगी हवलदार की, एमएसीपी हवलदार की। तो नायक को एमएसीपी मिल गई हवलदार की, तो pension तो मिलेगी हवलदार की, और जो arrear मिलेगा वो मिलेगा एक एक दो हजार छह से 2007 तक का सर्विस पीरियड का, यानी सर्विस में जब वो हवलदार बन गया तो नायक का और हवलदार के डिफरेंस का arrear मिलेगा, यानी जब वो हवलदार बनाया गया सर्विस के बीच में। दोस्तों ये प्रोवाइड कौन करेगा arrear सर्विस पीरियड का? कई पेंशनर को पीओआर प्रोवाइड करता है, वो डायरेक्ट छोटा अमाउंट आपके खाते में डाल देता है, लेकिन रिटायरमेंट के बाद का जो arrear है वो प्रोवाइड करेगा स्पर्श।
तो दोस्तों मैंने आपको समझा दिया, इनको सर्विस पीरियड का arrear मिलेगा, फिर 2008 के बाद का अलग arrear मिलेगा, यानी जब ये रिटायर हुए 2008 में उसके बाद का अलग arrear मिलेगा। जैसे मैंने आपको बताया सर्विस पीरियड का कई बार पीओआर से मिल जाता है और बाकी का जो arrear है वो आपको स्पर्श से या फिर बैंक सीपीपीसी से लेना पड़ता है। अगर आपका स्पर्श पे ट्रांसफर हो गया तो फिर आपको स्पर्श देगा। चलते हैं दोस्तों तीसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। सर्कुलर 568 और 570, फिर OROP 2 का arrear लेने के लिए आप कार्रवाई करें। रिकॉर्ड से लीजिए नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट। दोस्तों कई पेंशनर हैं जिनको 568 का arrear नहीं मिला, कुछ और भी पेंशनर हैं जिनको सर्कुलर 570 का arrear नहीं मिला और बाकी पेंशनर हैं जिनको OROP 2 का कोई arrear नहीं मिला, ना ही दूसरी इंस्टॉलमेंट ना ही तीसरी इंस्टॉलमेंट। कई पेंशनर कह रहे हैं कि हमें तीसरी इंस्टॉलमेंट भी नहीं मिली। अब जितना भी आपका arrear रह गया हो, चाहे वो 570 का, 568 का या फिर OROP 2 का, तो इन arrear को लेने के लिए आपको देना होगा नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट अगर आपका स्पर्श में माइग्रेशन हो गया। तो दोस्तों कुछ पेंशनर हैं जो सीधा बैंक जा रहे हैं, सीपीपीसी जा रहे हैं नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट लेने। अब बैंक और सीपीपीसी उन्हें नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट कई बार दे देता है, लेकिन दोस्तों स्पर्श उसे मानता ही नहीं है, स्पर्श लेता ही नहीं है आपका नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट जो आप बैंक से सीपीपीसी से ले रहे हैं। कुछ पेंशनर के साथ ऐसा हुआ है क्योंकि दोस्तों रिकॉर्ड एक नया फॉर्मेट दे रहा है नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट का। अगर आप रिकॉर्ड से पूछेंगे, आपको पूछना होगा सबसे पहले अपने रिकॉर्ड से, क्या रिकॉर्ड नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट का कोई फॉर्मेट दे रहा है? अगर दे रहा है तो उसे भर के आपको रिकॉर्ड को देना है या फिर स्पर्श में उसे अपलोड कर देना है। ये दो काम करने हैं। अगर रिकॉर्ड आपको नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट दे रहा है तो उस फॉर्मेट को अपने व्हाट्सएप पे मंगा लीजिए या फिर मेल पे मंगा लीजिए, फिर उसे भरिए, उसे भर के फिर आप नीचे वगैरह साइन कराइए, फिर आप उसे स्पर्श में अपलोड करिए, उसे स्पर्श में अपलोड कर दिया, फिर दोस्तों उसी को एक बार आप रिकॉर्ड को भी भेज देंगे ताकि आपका दोनों तरीके से काम हो जाए। जो रिकॉर्ड के थ्रू जाएगा आपका नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट स्पर्श के पास, तो आपकी कार्रवाई जल्दी होगी, arrear आपको जल्दी मिलेगा। तो एक बार सही से चेक कर लीजिए कि आपको नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट बैंक या सीपीपीसी दे रहा है या फिर रिकॉर्ड दे रहा है। पहले आप रिकॉर्ड से पूछ लीजिए कि रिकॉर्ड आपको नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट दे रहा है या नहीं दे रहा है, क्योंकि दोस्तों कुछ पेंशनर हैं जिनको नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट का एक फॉर्मेट है, एक फॉर्म है जो रिकॉर्ड की तरफ से दिया जा रहा है, तो पेंशनर उसे भर के उसमें साइन वगैरह सब करा के फिर वो दोबारा स्पर्श में भी अपलोड कर रहा है और फिर वो एक रिकॉर्ड को भी दे रहा है, ताकि रिकॉर्ड एक लेटर बना के स्पर्श को दे दे कि ये पेंशनर ने भरा है, फिर वो अप्रूव भी हो जाएगा।
तो ये बात आपको याद रखनी है दोस्तों, उसे भरकर रिकॉर्ड को या फिर स्पर्श में अपलोड करें। फिर है दोस्तों चौथी इंफॉर्मेशन, नोशनल इंक्रीमेंट पर खुशखबरी मिल सकती है पेंशनर को। यानी जो पेंशनर जून में रिटायर हुए उन्हें जुलाई का इंक्रीमेंट चाहिए, या फिर जो पेंशनर दिसंबर में रिटायर हुए उन्हें जनवरी का इंक्रीमेंट चाहिए। दोस्तों जितने भी डिसीजन है कोर्ट के वो सब पेंशनर के फेवर में है। उसमें लिखा हुआ है कि पेंशनर को नोशनल इंक्रीमेंट दिया जाए, लेकिन ये सारा मामला रुका कहां है? भारत सरकार के पास। तो दोस्तों आपको खुशखबरी मिल सकती है जो नोशनल इंक्रीमेंट लेना चाहते हैं, और मे बी ये खुशखबरी आपको मिल जाए चुनाव की तारीख ऐलान होने से पहले, ऐसा हो सकता है। दोस्तों जैसा आपको पता है स्टाफ साइड की तरफ से जेसीएम की एक मीटिंग भी हुई थी, तो उस मीटिंग में कुछ पॉजिटिव ही निकल के आया था कि नोशनल इंक्रीमेंट पे जो फैसला है वो भारत सरकार जल्दी ले सकती है और इस पे एक लेटर इश्यू कर सकती है, सभी पेंशनर्स को नोशनल इंक्रीमेंट दिया जाए। तो दोस्तों एक चीज मैं आपको समझाऊंगा, इस पे जल्दी ही फैसला आ सकता है नोशनल इंक्रीमेंट पे, और जो पेंशनर्स कोर्ट केस करना चाहते हैं अभी वो फिलहाल रुक जाएं, थोड़ा रुक जाएं दोस्तों। भारत सरकार कुछ ना कुछ जल्दी फैसला ले सकती है नोशनल इंक्रीमेंट पे, जैसा कि भारत सरकार ने बताया भी था, उनके जो सेक्रेटरी थे। और आप कोर्ट केस अभी मत करिए, नहीं तो आप फीस दे देंगे और पता लग रहा उसके बाद भारत सरकार ने वो फैसला सुना दिया। इसलिए अभी आप कोर्ट केस मत करिए, थोड़ा रुक जाइए भारत सरकार के डिसीजन आने तक, थोड़ा वेट कर लीजिए। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। 30 जून 2019 तक आए सभी पेंशनर्स OROP 2 के दायरे में। जो पेंशनर्स 30 जून 2019 तक आए हैं उन सबको OROP 2 मिलेगी। जो 1 जुलाई 2014 के बाद आए हैं पीएमआर, उनको नहीं मिलेगी। लेकिन दोस्तों अभी भी कुछ ऐसे पेंशनर हैं जो 30 जून 2019 से पहले आए हैं जिनको OROP 2 नहीं दी जा रही। ये पेंशनर हैं जो 1/7/14 से 31/12/2015 के बीच में आए, इनको भी OROP 2 मिलेगी। लेकिन दोस्तों pension डिसबर्सिंग एजेंसी इनको नहीं दे रही। कुछ पेंशनर है, अब इनको कार्रवाई कैसे करनी है? सबसे पहले इनको लेना है नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट। Arrear लेने के लिए एक नया फॉर्मूला लागू कर दिया है कि आप पहले नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट लाइए, जो कि गलत है। डायरेक्ट भारत सरकार के आदेश हैं pension डिसबर्सिंग एजेंसी को कि आप OROP 2 का arrear पे करें पेंशनर को। जो भारत सरकार का लेटर है उसमें कहीं नहीं लिखा कि आप नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट देंगे तभी आपको arrear मिलेगा, ऐसा कहीं नहीं लिखा। लेकिन pension डिसबर्सिंग एजेंसी अपने रूल निकालती है कि नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट दो, arrear ले जाओ। ये गलत है दोस्तों, मैं इसके खिलाफ हूं। तो दोस्तों जिनको OROP 2 नहीं मिली तो एक तो इन्हें नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट देना होगा इसके arrear के लिए, जैसा कि अभी ले रहे हैं नॉन पेमेंट सर्टिफिकेट। दूसरा, इन्हें कार्रवाई करनी पड़ेगी ट्रिपल सिक्स सर्कुलर से, जो O R O P two का सर्कुलर है। दोस्तों, कई पेंशनर कह रहे हैं कि हम रिकॉर्ड के थ्रू जा सकते हैं। दोस्तों, इसमें रिकॉर्ड का काम नहीं है वैसे, क्योंकि जो भी ये आदेश हैं भारत सरकार के, ये डायरेक्ट pension डिसबर्सिंग एजेंसी को है कि वो डायरेक्ट आपको arrear प्रोवाइड करे O R O P two का। तो इसमें रिकॉर्ड का कोई काम नहीं है, लेकिन फिर भी आप एक कॉपी रिकॉर्ड को डाल सकते हैं। सीपी ग्राम में शिकायत डाल सकते हैं आप, और डायरेक्टली आप ट्रिपल सिक्स सर्कुलर का हवाला देंगे, जो ट्रिपल सिक्स सर्कुलर है O R O P two का, ये लगाएंगे तब आपको arrear मिलेगा। तो एक बार चेक कर लीजिए दोस्तों कि आप रिटायरी कब के हैं, आपको O R O P two का फायदा मिल रहा है या नहीं मिल रहा, कहीं आपका बकाया कोई छूट तो नहीं गया। सब जानकारी रखना आपको बहुत जरूरी है और इस चैनल के माध्यम से आपको जागरूक किया जाता है, आपका हक दिलवाया जाता है और दोस्तों आपको गाइड करा जाता है सही तरीके से, ताकि आपका कोई नुकसान ना हो, आपका कोई पेमेंट रुका ना हो। तो दोस्तों ये सारी इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको समझाई। अगर आपका भी कोई पेंडिंग में है केस या आपको कुछ समझ नहीं आ रहा तो आप नीचे comment कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.